108 MP vs 12 MP camera Tecno Spark 20 Pro Plus vs Google Pixel 5 camera comparison Tecno का HDR इस camera में काफी ज्यादा अग्रैसिव है और camera sensor भी Google के camera sensor से काफी बड़ा है दोनों phones ही almost same price bracket में fall करते हैं तो अगर आप budget में रहके कोई अच्छा camera phone ढोड़ रहे हैं तो ये video आपके लिए तो start करेंगे जारा daytime photography से और अगर में camera preview की बात करना हूँ तो टेक्नो ज्यादा bright लग रहा है बट इसमें camera का कोई कमाल नहीं है टेक्नो का डिस्प्ले गूगल से ज्यादा bright है एक और चीज जो आप लोग देख सकते हैं गूगल की camera app टेक्नो की निस्वत काफी ज्यादा clean है और इसकी UI भी काफी user friendly है टेक्नो में camera sensor थोड़ा बड़ा मिलता है तो हम digitally ज्यादा crop in कर सकते हैं आप लोग देख सकते हमें by default 1x और 3x का option मिल रहा है तो गूगल का zoom भी मैं साथ साथ match कर रहा हूँ ताकि हम लोग fair comparison कर सके गूगल में हमें 16 megapixel का ultra wide camera में मिलता है जो के हमारे पास टेक्नो में नहीं है टेक्नो में image sensor थोड़ा बड़ा होने के वएसे हमें maximum zoom 10x मिल रहा है जबके गूगल में maximum zoom 7x मिल रहा है जबके गूगल की फोटो थोड़ी सी natural side वे उसके लावा दोनों फोटो बिल्कुल identical है मुझे कोई भी difference नजर नहीं आ रहा है यह दोनों फोटो का 3x zoom level है और टेक्नो की सारी HDR processing यहाँ पर वर्क करती है नजर नहीं आ रही क्योंकि जो HDR processing है 1x पर देख के आए है वो 3x पर बिल्कुल खतम हो गई है जबके दूसरी तरफ पिक्सल 5 की processing camera के हैर जूमिंग लावल पर वर्क करती है जहां टेक्नो की फोटो के color बिल्कुल wash out होगे वहां Google काफी solid image के साथ आ रहा है आप लोग देख सकते हैं टेक्नो की फोटो इने रियाज में बिल्कुल wash out है जबके Google की फोटो काफी ज्यादा balanced है ये दोने फूस के maximum zoomed in shot है Google का 7x जबके टेक्नो का 10x टेक्नो का camera sensor थोड़ा सा बड़ा है और megapixel count ज़ादा होने के वाई से फोटो में details ज्यादा है चुकि फोटो के colors बिल्कुल wash out है और HDR बिल्कुल ना होने के बराबर है दूसरी तरफ Google का shot टेक्नो की तरह ज्यादा sharp तो नहीं है बड़ टेक्निकली फोटो ज्यादा better है Google की फोटो के colors काफी अच्छी है इस zooming level पे HDR काफी solid work कर रहा है पर्टिकुलर शॉट मैं आप पे छोड़ाओं comment section में आप लोग ने बताना है कि कौन सी फोटो ज्यादा better है अब ये एक और camera shot है मैं आपको दोनों फोटो की processing समझाना चाहर हूँ उसके लिए मैं दोनों फोटो को तीन पार्ट में divide करूँगा पहले हम अपने subject की बात कर लेते हैं तो आप लोग देखें pixel 5 ने skin tune बिल्कुल accurate capture किया अपनों का color भी google ने बिल्कुल accurately capture किया आप लोग देख सकते हैं कहीं से भी detail missing नहीं है जबकि techno 1 तो color accurate capture नहीं कर रहा है और दूसरा इस portion से थोड़ा सा overexposed है second portion में background में हमारा tree है वो भी आप लोग देख सकते हैं Google ने काफी graceful way में process किया जबकि techno 1 तो बहुत जादा overexposed कर रहा है और drug की सारी fine details बिल्कुल missing है third portion में हमारा आस्मान है जिसके color को Google बिल्कुल accurately capture कर रहा है जबकि techno उसे भी काफी जादा boost कर रहा है सूरज के opposite का मतलब है worst lighting edition इससे जादा challenging lighting edition कहीं पर बिनी हो सकती और इधर ही दोनों फोंस को full chance बिलेगा के वो अपने powerful HDR के muscles शो कर सके पहला shot 1x पे लिया गया और techno as usual colors को काफी जादा boost कर रहा है बाकि dynamic range की बात करें तो Google का HDR जादा powerful है आप लोग देख सकते हैं फोटो के dark portion में Google ने ज्यादा details capture की है और फोटो का most bright part जो के यहाँ पे सूरज है उसको भी काफी छोटा कर दिया यह एक और high dynamic range short है और यहाँ पे दोनों फोंस almost same perform कर रहे हैं Google slightly edge कर रहा है बाकि आप लोग ने comment section में बताना है कि आपको इसमें से कौन सा फोटो ज्यादा appealing लग रहा है अब जरा बारी आती है portrait mode की तो दोनों फोंस 1x और 2x पे portrait shots capture कर सकते हैं आप लोग वीडियो में देख सकते हैं कि portrait mode में Google 1x पे भी 2x जितना crop in करता है यहाँ पी आपको टेक्नो ज्यादा bright लग रहा होगा बट once again यह इसके display जो के ज् उसके लिए channel को लाज़मी subscribe कर लें क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा content आने वाला यह नहों आप लोग वीडियो मिस कर जाएं पहली photo दोनों फोंस के 1x camera की और आप लोग देख सकते है pixel 5 1x पे भी almost 2x जितना zoom in कर रहा है ported mode में भी skin tune google accurately capture कर रहा है उसके इलावा कपड़ों पर details और texture भी google better way में capture कर रहा है background में dynamic range दोनों फोंस की almost same है google natural side बे जा रहा है जबके techno colors को थोड़ा सा boost कर रहा है यह दोनों फोंस का 2x zoomed in shot है और यहाँ पी भी same 1x वाली कहानी है pixel की photo ज्यादा realistic है details का level भी ज्यादा है जिबके techno की photo से लग रहा कि किसी ने कोई beauty filter apply किया ह सकते हैं जबके techno पर आप लोग maximum 2K 30fps वीटे शूट कर सकते हैं मतलब half resolution पर अभी testing के लिए मैं दोनों फोंस की video को 1080p 60fps पर set करूं ताके हमें दोनों का fair comparison मिलें तो दोस्तों यह दोनों फोंस का video sample अभी हम शूट करें 1080p 60fps पर HDR आप लोग देख सकते हैं दोनों फोंस का का बहुत ज्यादा शेक कर रही है जबके pixel 5 की video आप लोग देख सकते हैं काफी ज्यादा स्टेबल है और pixel 5 का HDR भी काफी अच्छा है तो वीडियो में काफी huge margin से pixel 5 कहीं बहतर है क्योंके video में stabilization काफी important होती है तो techno अगर marketing gimmicks short के basics पे काम करें तो इसके phones भी काफी अच्छे हो स है मतलब video में काफी ज्यादा limitations है तो दोस्तों यह techno का stabilization on करने के बाद video sample और अभी हम shoot करें 1080p 30fps पे EIS on करने के बाद video काफी हद तक stabilize हो गई है और आप लोग देख सकते हैं यह काफी हद तक usable footage है तो मैं आपको यही recommend करूँगा कि अगर video shoot करते हैं आपको पास अच्छी खा सब्सक्राइब करते हैं तो बढ़ते हैं जारा results की तरफ और देखते हैं without OIS night mode कैसे पर करते हैं पहली फोटो दोनों फूंस की विदाउट नाइड मोड है और आप लोग देख सकते हैं दोनों फूंस ही almost identical है मुझे कुछ ज्यादा फर्क नजर नहीं आ रहा तो बढ़ते ह सब्सक्राइब करके capture की विए Google की फोटो थोड़ी सी ज्यादा क्रिस्प है जबकि टेक्नों की फोटो स्टेपलाजेशन ना निकवाई से हलकी सी हिली हुई है बाकि दोनों फोटो सर्प्राइजंगली काफी है इंडेंटिकल है तो वन एक्स पे टेक्नों की इमेज प्रोस चौर होने के वैसे अच्छी फोटोस कफचर करता है अब बात कर लेते हैं लो लाइट वीडियोग्राफी के बारे में तो हम लो लाइट में 1080p 30fps वीडियो शूट करेंगे क्योंकि लो लाइट में जितने fps कम हो तो जाएंगे उतनी ही हमें ब्राइट वीडियो मिलती है तो केमरा स्टेबलाजेशन ओफ होने के बावजूद भी फुटेज काफी डार्क प्रडूस कर रहा है और आप लोग टेक्नो की वीडियो देख सकते हैं कि काफी ज्यादा शेकी है जबकि गूगल पिक्सल की वीडियो काफी ज्यादा स्मूथ है अब मैं आपके स्टेबलाजे पिक्सल 5 का कैमरा बिल्कुल सेम है क्योंकि बहुत सारी रिजन्स की वैसे मैं आपको पिक्सल 5 की जगा 4A 5G रेकमेंड करता हूँ तो अगर आप 4A 5G बायर करना चाहते हैं और उसके बार वे मजीद रीसर्च करना चाहते हैं तो यह रहा पिक्सल 4A 5G का कम्प्लीट रिव